दोस्तो पेवर ब्लॉक बनाने के लिए पहले कलर मिक्सिंग किया जाता है और इसके लिए पेश है आरके टाइल्स कंपनी का कलर पैन मिक्सर आप देख सकते हैं कि कैसे स्चांदार तरीके से ये मशिन कलर को मिक्स कर रही है इसके निरदारीत मातरा में सिमेन, पानी और कलर को डाल कर इसे मिक्स किया जाता है दोस्तो इस मशिन की efficiency इतनी वेतर है कि बस कुछी समय में इस मिक्सर को मिक्स करके तयार कर देता है दोस्तो पेवर ब्लॉक में अलग-अलग कलर देखने को मिलते हैं इसे red, yellow, grey आदि तो आप अपने हिसाब से color को choose कर सके हैं ये pan continuous गुमते रहता है इसमें तीन horizontal plates दिये गए हैं जिससे color एक समान mix हो जाता है दोस्तों इस color mixer में concrete mixer को भी डालना होता है और इसके लिए एक concrete mixer machine की भी आवश्यक्ता होती है तो अभी concrete mixer को बनाया जा रहा है दोस्तों concrete बनाते समय सबसे पहले पानी में hardner को मिलाया जाता है और ये बेहदी जरूरी होता है क्योंकि अगर hardner को मिलाया नहीं गया तो paper block को सूपने के लिए कम से कम 2-3 दिन लग सकते है वही hardner की मदद से ये केवल 24 गंटों में ही सूप कर तयार हो जाते है अब इस बनाया गया mixer को machine में डाल दिया जाता है इसके साथ इसमें sand, aggregate यानि गिट्टी, stone dust और cement in raw material को एड़ किया जाता है दोस्तों गिट्टी और stone dust आपको stone crusher में आसाने से मिल जाती है इन सभी raw materials को एक निर्दारित मातरा में मिलाया जाता है और इस material का ratio आपको machine लेते समय कंपनी दोरा बताया जाएगा अभी आप अंदर देख सकते हैं कि किस तरह से सभी चीजे mix हो रही है इस mixture अभी ready हो रहा है इस mixture machine के साथ आपको एक supporting table भी दिया जाता है जिस पर आप एप पूरा concrete mixture निकाल सकते हैं अब side में दिये गया handle की मदद से concrete mixture को बाहर निकाला जा रहा है अब block बनाने के लिए color mixture और concrete mixture दोलो भी ready है अब बारी यह दिये feeling की तो इसके रहे आपको company दोरा mold दिये जाते हैं जो कि plastic या फिर silicone या फिर rubber के होते हैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं अब इन mold यानि साचे में पहले color को डाला जाता है आप अभी देख सकते हैं color डालने के बाद mold को इस table पर रखा जाता है दोस्तो ये एक vibrating table है जिसकी मदद से table पर रखके mold आगे मूह हो जाते हैं अब एक एक करके mold में color डाला जा रहा है और mold धिरे धिरे आगे बढ़ रहे है color को mold में डालने की quantity fix होती हैं आप इसे कम जादा नहीं कर सकते इस सभी mold आगे जाने के बाद जो concrete mixture निकाला गया है उसे एक एक करके color डाले गए mold में डाला जाएगा अब mold में mixture को डाला जा रहा है दोस्तो ये भी एक vibration table है जहासे mold बरने के बाद अपने आप आगे जाएंगे दोस्तो ये इस vibration table की मदद से भरे होए mold अपने आप plane हो ही जाते है लेकिन फिर भी final touch के लिए इसे manually plane किया जाता है ताके इस mold का surface plane हो जाए अब इन mold को एक एक करके सुकने के लिए रखा जा रहा है इन mold की live काफी अच्छी और मजबूत होती है जो की सालो साल चलती है दोस्तो इस business को शुरू करने के लिए ज़्यादा manpower के आवशकता नहीं है सिर्फ 4 या 5 worker मिलकर ये पेवर block बना सकते है अब आप अगले दिन देखेंगे कि ये सभी block सुक कर कैसे तयार हो जाते है नॉर्मली इसे सुकने के लिए 2-3 दिन लगते है ठीकिन क्यूंकि हमने इसमें hardner डाला है तो ये एक ही दिन में सुक जाएंगे और इससे block में shine भी आ जाएगे अब आप देख पा रहे होंगे कि ये block सुक कर एकदम तयार है चलिए अब इसका mold निकालते है ये देखें कैसे इसका mold निकालना है इसे बस थोड़ा सठ होगेंगे तो mold अपने आप निकल जाएगा mold plastic का होने से आसानी से निकल जाता है और block की finishing भी आप देख सकते है और जबकि इसमें hardnel डाला है तो इसकी shine भी काफ़े अच्छे होती है ये mold निकाला बहर ये आसान है और ये plastic का है तो आसानी से तूटते भी नहीं दोस्तों ये eye shape का mold है जो eye shape का block तायर करता है इसका demo अभी आपने देख ही ले आए तो हमें नीचे comment में बताइए इसका finishing आपको कैसा लगा दोस्तों आप सिर्फ एक ही shape में नहीं बल्कि कही सारे shape में block बना सकते है specially government through दो shape को approve किया गया है एक तो है eye और दूसरा zigzag shape यहाँ पर आभी आप जिगजग shape भी देख सकते है दोस्तों इन दोनों shape में mold के अलावा कोई भी फरक नहीं होता बल्कि जो quality eye shape में मिलती है वही quality आप इस जिगजग shape में भी देख सकते है दोस्तों इस block को आपको अलग से paint करने की कोई आवश्यक्ता नहीं है और कई सालों तक इसका color भी maintain रहेगा गर आंगन, पार्क, फुटपात पे इन blocks का इस्तिमाल किया जाता है जो कि देखने में काफे अच्चे लगते हैं इस समय ये काफे trending में है और सभी लोग इसका इस्तिमाल कर रहे हैं तो यदि आप इसका business करना चाहते हैं तो नीचे description में contact number दिया है आप call करके machine की price और कैसे आप इसकी business को शुरू कर सकते हैं इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं दोस्तों इन block का shape ही कुछ ऐसा होता है कि बस आराम से एक दुसरे में fit हो जाते हैं और इसकी life भी ज़्यादा है आपको इस machines कैसी लगे हमें नीचे comment में जरूर बताए और वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना भूले तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दन्यवाद